प्रश्न सात, गुणनखंड के द्वारा वर्गमूल ज्ञात करें। प्रश्न सात है एक दशमलव चार चार, तो इसका वर्गमूल निकालना है गुणनखंड के द्वारा। तो एक दशमलव चार चार को हम लिख सकते हैं एक सौ चौवालीस बटा सौ। दशमलव हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है, तो एक पे दो शून्य देंगे बटा में, यानी एक सौ चौवालीस बटा सौ हम इसको लिख सकते हैं एक दशमलव चार चार को। अब क्या करेंगे, एक सौ चौवालीस का गुणनखंड करेंगे, दो से लगेगा बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, फिर छत्तीस दूना बहत्तर, अठारह दूना छत्तीस, नौ दूना अठारह, तीन तिहाई नौ। तो ये हो गया एक सौ चौवालीस का गुणनखंड। अब सौ का गुणनखंड कर लेते हैं, दो से लगेगा पचास दूना सौ, फिर दो से लगेगा पच्चीस दूना पचास, फिर पाँच पचे पच्चीस, तो एक सौ चौवालीस बटा सौ बराबर आ गया। एक सौ चौवालीस का गुणनखंड कितना आया, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच, ये हो गया सौ का गुणनखंड। तो इस तरह लिख लेंगे। एक सौ चौवालीस का गुणनखंड देखिए दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, और सौ का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच। अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो सबका जोड़ा लगा लेंगे, तो दो गुना दो को लिख सकते हैं दो का वर्ग, फिर दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, फिर तीन गुना तीन को लिख लेंगे तीन का वर्ग बटा, अब यहाँ पे भी देखिए दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, पाँच गुना पाँच को लिख लेंगे पाँच का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे।
अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे अंडर रूट एक सौ चौवालीस बटा सौ बराबर अंडर रूट दो का वर्ग गुना दो का वर्ग गुना तीन का वर्ग बटा दो का वर्ग गुना पाँच का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे अंडर रूट में। अब जब अंडर रूट हटाएंगे तो सब पे वर्ग हट जाएगा, तो हो जाएगा दो गुना दो गुना तीन बटा दो गुना पाँच, वर्ग हट गया सब पे। अब गुना कर देंगे, तीन दूना छः, छः दूना बारह और पाँच दूना दस, यानी आ गया बारह बटा दस। ठीक है, बारह बटा दस आ गया। अब बारह को दस से भाग दे देंगे तो हो जाएगा एक दशमलव दो, यानी एक दशमलव चार चार का वर्गमूल कितना आ गया, एक दशमलव दो। बारह को दस से भाग देंगे तो एक दशमलव दो आ जाएगा। तो लिख लेंगे अतः अंडर रूट एक दशमलव चार चार बराबर कितना होगा, एक दशमलव दो, यानी एक दशमलव चार चार का वर्गमूल होगा एक दशमलव दो। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न आठ, छः दशमलव दो पाँच, तो इसका वर्गमूल निकालना है गुणनखंड से। तो छः दशमलव दो पाँच को हम लिख सकते हैं छः सौ पच्चीस बटा सौ। छः दशमलव दो पाँच को क्या लिखेंगे, छः सौ पच्चीस बटा सौ। तो दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे दो शून्य देंगे बटा में, तो हो जाएगा छः सौ पच्चीस बटा सौ। अब छः सौ पच्चीस का गुणनखंड करेंगे पहले, पाँच से लगेगा एक सौ पच्चीस पचे छः सौ पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस, अब सौ का गुणनखंड करेंगे, पचास दूना सौ, पच्चीस दूना पचास, फिर पाँच से लगेगा पाँच पचे पच्चीस, तो छः सौ पच्चीस का गुणनखंड हो गया पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच, सौ का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच। तो लिख लेंगे यहाँ पे छः सौ पच्चीस बटा सौ बराबर हो गया छः सौ पच्चीस का गुणनखंड हो गया पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच बटा सौ का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच। अब जोड़ा लगा देंगे क्योंकि वर्गमूल निकालना है, तो पाँच गुना पाँच को लिखेंगे पाँच का वर्ग, पाँच गुना पाँच को लिखेंगे पाँच का वर्ग, फिर दो गुना दो को लिखेंगे दो का वर्ग, फिर पाँच गुना पाँच को लिखेंगे पाँच का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो इसको अंडर रूट में कर देंगे, यानी छः सौ पच्चीस बटा सौ बराबर हो जाएगा अंडर रूट पाँच का वर्ग गुना पाँच का वर्ग बटा दो का वर्ग गुना पाँच का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। अब जब अंडर रूट हटाएंगे तो सब पे वर्ग हट जाएगा, यानी पाँच गुना पाँच बचेगा ऊपर और दो गुना पाँच बचेगा नीचे। तो कितना आ गया, पाँच पचे पच्चीस और पाँच दूना दस, यानी पच्चीस बटा दस हो गया। पच्चीस को दस से भाग देंगे तो हो जाएगा दो दशमलव पाँच। तो लिखेंगे अतः अंडर रूट छः दशमलव दो पाँच बराबर हो गया दो दशमलव पाँच, यानी छः दशमलव दो पाँच का वर्गमूल हो गया दो दशमलव पाँच।
प्रश्न नौ, शून्य दशमलव शून्य छः सात छः, तो इसका वर्गमूल निकालना है। तो इसको हम लिख सकते हैं छः सौ छिहत्तर बटा दस हजार। दशमलव हटाएंगे तो एक पे चार शून्य हो जाएगा, यानी दस हजार बटा में, क्योंकि दशमलव के बाद चार अंक है। देखिए दशमलव के बाद कितना अंक है, एक दो तीन चार, चार अंक है, तो एक पे चार शून्य देंगे बटा में, यानी छः सौ छिहत्तर बटा दस हज़ार हो जाएगा। अब छः सौ छिहत्तर का वर्ग ये गुणनखंड करेंगे, दो से लगेगा, दो तिया छः, दो तिया छः, दो अठी सोलह, फिर दो से लगेगा, दो गुना एक दो, दो छक बारह, दो नौ अठारह। अब एक सौ उनहत्तर है तो तेरह से लगेगा, तेरह गुना तेरह होता है एक सौ उनहत्तर। तो इस तरह से छः सौ छिहत्तर का गुणनखंड कर लेंगे। अब यहाँ पे करेंगे दस हज़ार का गुणनखंड, दो से लगेगा पाँच हज़ार दूना दस हज़ार, फिर दो दूना चार, दो से आ जाएगा दो हज़ार पाँच सौ, फिर दो से लगाएंगे तो दो गुना एक दो, दो दूना चार, यानी एक हज़ार दो सौ पचास, फिर दो से लगेगा दो पच्चीस दस, देखिए दो छक बारह लगेगा, माफ़ कीजिए, दो छक बारह, दो दूना चार, दो पच्चे दस, छः सौ पच्चीस आ गया। अब दो से नहीं लगेगा, पाँच से लगेगा, एक सौ पच्चीस पच्चे छः सौ पच्चीस, फिर पाँच से पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, फिर पाँच से पाँच पच्चे पच्चीस। तो इस तरह से दस हज़ार का गुणनखंड कर लेंगे। अब यहाँ पे हम लिखेंगे छः सौ छिहत्तर बटा दस हज़ार बराबर छः सौ छिहत्तर का आ गया दो गुना दो गुना तेरह गुना तेरह, और दस हज़ार का कितना आया देखिए छः सौ छिहत्तर का दो गुना दो गुना तेरह गुना तेरह, और दस हज़ार का हो गया दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच। तो यहाँ पे लिख लेंगे तो बहुत ज़्यादा है देखिए, तो जोड़ा लगा लेते हैं। तो दो गुना दो को लिखेंगे दो का वर्ग, या लिख लेते हैं पहले दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच, इतना इतना है तो इसको इस तरह लिख लेंगे। देखिए ये सबको लिख लिए हैं तो दस हज़ार का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच। अब जोड़ा लगा लेंगे तो हो जाएगा, देखिए दो गुना दो हो जाएगा दो का वर्ग, तेरह गुना तेरह हो जाएगा तेरह का वर्ग बटा, अब यहाँ पे भी जोड़ा लगा लेंगे क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो जोड़ा लगा लेंगे। तो दो गुना दो को लिखेंगे दो का वर्ग, फिर दो गुना दो को लिखेंगे दो का वर्ग, फिर पाँच गुना पाँच को लिखेंगे पाँच का वर्ग, फिर पाँच गुना पाँच को लिखेंगे पाँच का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो अंडर रूट में कर देंगे इसको, तो अंडर रूट छः सौ छिहत्तर बटा दस हज़ार बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो का वर्ग गुना तेरह का वर्ग बटा दो का वर्ग गुना दो का वर्ग गुना पाँच का वर्ग गुना पाँच का वर्ग, इस तरह हो जाएगा। अब जब अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी हट जाएगा, यानी सिर्फ लिख देंगे दो गुना तेरह बटा दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच, इस तरह लिख लेंगे वर्ग हटा करके। अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी हट जाएगा। अब गुना कर देंगे तो तेरह दूना छब्बीस हो गया, और पच पचे पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, पचास दूना सौ, यानी छब्बीस बटा सौ हो गया। छब्बीस को जब सौ से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव दो छः। देखिए छब्बीस को सौ से भाग देंगे तो हो जाएगा शून्य दशमलव दो छः, यानी शून्य दशमलव शून्य, तो शून्य दशमलव शून्य छः सात छः का वर्गमूल यानी अंडर रूट कर देंगे तो कितना आ गया शून्य दशमलव दो छः। तो शून्य दशमलव शून्य छः सात छः का वर्गमूल हो गया शून्य दशमलव दो छः, इसका उत्तर।
प्रश्न दस, शून्य दशमलव एक दो नौ छः, तो इसका वर्गमूल निकालना है, तो इसको हम लिख सकते हैं एक हज़ार दो सौ छियानवे बटा दस हज़ार। दशमलव के बाद चार अंक है, देखिए एक दो तीन चार, दशमलव के बाद चार अंक है, तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे चार शून्य देंगे बटा में, यानी दस हज़ार हो जाएगा। तो बारह सौ छियानवे बटा दस हज़ार इसको हम लिख सकते हैं। अब बारह सौ छियानवे का यानी एक हज़ार दो सौ छियानवे का गुणनखंड करेंगे, दो से लग रहा है दो छक बारह, दो चौक आठ, दो अठी सोलह, फिर दो से लग रहा है दो तिया छः, दो दूना चार, दो चौक आठ, फिर दो से लगेगा दो गुना एक दो, दो छक बारह, दो दूना चार, फिर दो से लगेगा इक्यासी दूना एक सौ बासठ, अब इक्यासी तीन से लगेगा सत्ताईस तिया इक्यासी, फिर तीन से लगेगा तीन नंबर सत्ताईस, फिर तीन से लगेगा तीन तिहाई नौ। तो ये हो गया एक हज़ार दो सौ छियानवे का गुणनखंड। अब दस हज़ार का गुणनखंड करेंगे, दो से लगाएंगे तो पाँच हज़ार आएगा, फिर दो से लगाएंगे तो दो हज़ार पाँच सौ आएगा, फिर दो से इसको भाग देंगे तो आ जाएगा एक हज़ार दो सौ पचास, फिर दो से इसको भाग देंगे तो आ जाएगा छः सौ पच्चीस। अब पाँच से लगेगा एक सौ पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस। तो इस तरह से एक हज़ार दो सौ छियानवे और दस हज़ार का गुणनखंड कर लेंगे। अब लिख लेते हैं, तो एक हज़ार दो सौ छियानवे का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, और दस हज़ार का गुणनखंड हो जाएगा दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच। तो इसको लिख लेते हैं यहाँ पे एक हज़ार दो सौ छियानवे बटा दस हज़ार बराबर हो गया। तो एक हज़ार दो सौ छियानवे का गुणनखंड कितना आया, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन। अब दस हज़ार का गुणनखंड हो गया दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच। अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो इसका जोड़ा लगा लेंगे। देखिए दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, फिर दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, फिर तीन गुना तीन को लिख लेंगे तीन का वर्ग, फिर तीन गुना तीन को लिख लेंगे तीन का वर्ग बटा, अब यहाँ पे भी जोड़ा लगा लेंगे, दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, फिर दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, फिर पाँच गुना पाँच को लिख लेंगे पाँच का वर्ग, फिर पाँच गुना पाँच को लिख लेंगे पाँच का वर्ग। अब क्योंकि वर्गमूल निकालना है तो इसको अंडर रूट में कर देंगे तो हो जाएगा अंडर रूट एक हज़ार दो सौ छियानवे बटा दस हज़ार बराबर अंडर रूट दो का वर्ग गुना दो का वर्ग गुना तीन का वर्ग गुना तीन का वर्ग बटा दो का वर्ग गुना दो का वर्ग गुना पाँच का वर्ग गुना पाँच का वर्ग। तो इस तरह लिख लेंगे। तो जब अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी सब पे हट जाएगा, तो हो जाएगा दो गुना दो गुना तीन गुना तीन बटा, अब यहाँ से भी वर्ग सब पे हट जाएगा तो दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच, तो सब पे वर्ग हट जाएगा अंडर रूट हटाएंगे तो। अब सबको गुना कर देते हैं तो दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस बटा दो दूना चार, चार पचे बीस, बीस पचे सौ, यानी छत्तीस बटा सौ आ गया। छत्तीस को सौ से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव तीन छः, तो शून्य दशमलव एक दो नौ छः का वर्गमूल कितना आ गया, यानी अंडर रूट शून्य दशमलव एक दो नौ छः बराबर आ गया शून्य दशमलव तीन छः। तो शून्य दशमलव एक दो नौ छः का वर्गमूल हो गया शून्य दशमलव तीन छः इसका उत्तर।